मुख्य सचिव के निर्देश पर अनाधिकृत वाहनों को फिट कराने के लिए शनिवार को राजकीय अवकाश पर भी आरटीओ कार्यालय को खोला गया। वाहन स्वामियों को वाहनों को फिट कराने के लिए आखिरी मौका दिया गया। आरटीओ कार्यालय में लगाए गए विशेष कैंप में वाहनों की फिटनेस और आरसी निस्तारीकरण का कार्य किया गया। अंतिम मौके के बाद अब अनफिट वाहनों पर कड़ी कार्रवाई की जाए। प्रदेश में बढ़ती सड़क घटनाओं को देखते हुए मुख्य सचिव के निर्देश पर अनाधिकृत वाहनों पर शिकंजा कसने के लिए अभियान चलाया जा रहा है। इसी कड़ी में अनाधिकृत वाहनों को फिट कराने के लिए मुख्य सचिव के निर्देश पर पिछले रविवार और आज राजकीय अवकाश के दिन भी कार्यालय खोला गया। आज अनफिट वाहन स्वामियों को वाहनों को फिट कराने का आखिरी मौका था। इसमें यात्री वाहन सहित स्कूली वाहन भी हैं। आरटीओ प्रवर्तन अनिल कुमार सिंह ने बताया कि आज वाहन स्वामियों को वाहनों को फिट कराने का आखिरी मौका था। अब सड़कों पर दौड़ रहे वाहनों पर एक विशेष कार्रवाई होगी। 11 जुलाई से अनाधिकृत वाहनों पर चलाए गए अभियान के तहत जनपद में अब तक 214 अनफिट यात्री वाहनों पर कार्रवाई की गई है। वहीं स्कूली वाहनों में अब तक 243 अनफिट वाहनों पर कार्रवाई की गई है। आरटीओ प्रवर्तन अनिल कुमार सिंह ने बताया कि 15 अगस्त के बाद सड़कों पर दौड़ रहे अनाधिकृत वाहनों पर चालान की कार्रवाई नहीं, उन्हें सीधे स्क्रैप सेंटर भेज नष्ट कराया जाएगा। वहीं स्कूली वाहन अनफिट पाए जाने पर स्कूल प्रबंधन पर कार्रवाई की जाएगी। ऐसे वाहनों की सूची तैयार कर सार्वजनिक कर दी गई है। अनाधिकृत वाहनों के पंजीयन को निरस्त किया जा रहा है। सी न्यूज के लिए संदीप शर्मा की रिपोर्ट।